बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टेंथ क्लास ट्रांसलेशन पैराग्राफ हम कर रहे थे, कल मैंने दो करवाए थे आपको, आज थर्टी फोर और थर्टी सेवन करेंगे हम। पेज वन फोर्टी फाइव और साथ आप अपने नोट्स को लीजिए ताकि अगर कोई मिस्टेक है तो उसकी करेक्शन कर लीजिएगा। मदीना अरब का एक मुक़द्दस शहर है। Medina is a holy city of Arabia. ये मक्का से तकरीबन तीन सौ मील के फासले पर है। It is nearly three hundred miles away from Makkah. ठीक है, कारें ये फासला चार पाँच घंटे में तय कर लेती हैं। Cars cover this distance in four to five hours. Medina पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर है। Medina is the city of Rasool सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ कई मसाजिद हैं। Here are many मसाजिद्स, लेकिन सबसे ज़्यादा मशहूर मस्जिद नबवी है। But Masjid Nabawi is the most famous. ठीक है, इस मस्जिद में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। The sacred grave of the Rasool सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम is also in this masjid. ठीक है, the sacred grave या श्राइन इन्होंने लिखा है, ग्रेव भी ठीक है वैसे, is also of the Rasool सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम is also in this masjid. यहाँ एक लाख मुसलमान नमाज़ पढ़ सकते हैं। One lakh Muslims can offer namaz here. Prayer नहीं लिखना आपने, ये टर्म्स सारी ख़त्म की हुई हैं, प्रॉपर वही वर्ड यूज़ करेंगे नमाज। One lakh Muslims can offer namaz here. Medina में कई होटल हैं। There are many hotels in Medina. यहाँ पुरानी इमारतें भी हैं। Here are old buildings too. Here are old buildings too. Next है पैराग्राफ नंबर थर्टी सेवन। ये सर्दियों की एक रात थी। It was a winter night. यकायक किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। सडनली, सॉरी, हम सो रहे थे, we were sleeping. यकायक किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। Suddenly someone knocked at the door. मैं और मेरे वालिद उठ बैठे। My father and I got up. हमने सोचा ये कोई चोर होगा। We thought it would be a thief. इसलिए हमने बंदूक ले ली।
Therefore we took our gun और दरवाजे पर आ गए and came to the door. मेरे वालिद ने पूछा, my father asked, दरवाजे पे कौन है? Who is at the door? जवाब मिला, we are replied, मैं एक गरीब आदमी हूँ और भूखा हूँ। I am a poor man and hungry. हमने दरवाज़ा खोला, we opened the door, उसको अंदर ले आए और कुछ खाने को दिया। We took him into the house and gave him something to eat. उसने हमारा शुक्रिया अदा किया और चला गया। He thanked us and went away. Okay जी, ये तो ट्रांसलेशन पैराग्राफ हैं जो आप याद करेंगे। अब जो हमने नेक्स्ट करना है वो है चेंज द नरेशन। कल जब मैंने आपको करवाए थे इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हमने किए थे, ठीक है। कल मैंने आपको वो सेंटेंसेस करवाए थे जिनमें जिनका हेल्पिंग, जो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते थे। यानी मैंने आपको कहा था कि इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस टू टाइप्स के हैं। एक तो वो होंगे जो आप हेल्पिंग वर्ब यानी is, am, are, has, have, do, does, did, will, shall वगैरह से स्टार्ट होंगे, और दूसरे वो थे जो क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट होते हैं, जैसे why, when, where, how, what, इनसे स्टार्ट होने वाले, या डब्ल्यू एच फैमिली कह लें या क्वेश्चन वर्ड कह लें। अब इनमें डिफरेंस जो मैंने आपको कल बताया, कल हमने हेल्पिंग वर्ब वाले किए थे जिसमें मैंने कहा था कि सेट की जगह आस्क लगाएंगे और इन्वर्टेड कॉमा रिप्लेस करके वेदर यूज़ करेंगे और सेंटेंस को सिंपल फॉर्म में ला के फिर उसे इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे, क्योंकि इनडायरेक्ट में हमारा सेंटेंस सवालिया नहीं होगा, सिंपल सेंटेंस होगा। आज जो हम करने जा रहे हैं ये हैं क्वेश्चन वर्ड वाले सेंटेंसेस हैं, तो इंट्रोगेटिव ही, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है उन दोनों उससे। सेट की जगह यहाँ पे भी आस्क ही आएगा, लेकिन यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा रिप्लेस करके हम वही क्वेश्चन वर्ड लगाएंगे जो हमारे रिपोर्टेड स्पीच जिससे हमारा स्टार्ट हो रहा है, यानी इन्वर्टेड कॉमा की रिप्लेसमेंट में क्वेश्चन वर्ड ही लगेगा। उसके बाद हम अपने सेंटेंस को सिंपल फॉर्म में ला के चेंज करेंगे उसी रूल के अकॉर्डिंग। अब देखिए सेंटेंस नंबर 11 क्या था, he said what do you want me to do. अब ही आस्क्ड, ठीक है, what question word as it is आ गया, इन्वर्टेड कॉमास रिमूव हो गए। अब do you want me to do, ठीक है, ये सवाल यह है do you want me to do. अब ये प्रेजेंट इंडेफिनेट था, सिंपल करें तो you want me to do रह जाता है, do omit हो जाता है इसमें।
You second person change according to your object. आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं है, खुद को कंसिडर कर रहे हैं तो आई में कन्वर्ट हो जाता है। I want first form change into second wanted. Me आपका फर्स्ट पर्सन था, फर्स्ट पर्सन ने आपके किसके अकॉर्डिंग चेंज होना है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, रिपोर्टिंग के। रिपोर्टिंग का सब्जेक्ट क्या है, ही। अब यहाँ पे मी कौन सा केस है, ऑब्जेक्टिव केस है, ठीक है। ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या है, हिम, तो यहाँ पे हम ही हिम लगाएंगे और फिर आगे टू टू इसी तरह आ जाएगा। तो क्या होगा, he asked what I wanted him to do. Next है the mother said how did you fail in your examination. The mother asked how, inverted comma हटा के हाउ लग गया। अब did you fail in your examination को जब सिंपल करते हैं you failed in your examination हो जाएगा। तो how you आई में कन्वर्ट हुआ, I fail second form failed की सेकंड फॉर्म है, तो ये सेकंड फॉर्म चेंज इनटू मैंने आपको बताया था हैड प्लस थर्ड फॉर्म है, यानी पास्ट परफेक्ट में। How I had failed in your examination, your आपका प्रोनाउन है, सेकंड पर्सन है, ठीक है, और सेकंड पर्सन ने चेंज होना है आपके ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। पोजेसिव है योर, तो उधर मी अब ऑब्जेक्ट है आपके पास, तो मी का पोजेसिव क्या है, माई, ठीक है। The mother asked how I had failed in my examination. Next है Raza said where are you going. Raza asked where I was going, ठीक है। The teacher said whose book is this. The teacher asked, अब हुज बुक ये इकट्ठा ही है, ठीक है, हुज बुक, अब is this को this is simple में आता है, तो whose book this change into that और is change into was, whose book that was. The teacher said who is the author of this book. The teacher asked who, अब is the author of this book है तो ये क्या जब सिंपल फॉर्म में लाते हैं तो क्या होगा, the author of this book is, ठीक है। अब जब चेंज करेंगे तो क्या होगा, the author of this change into that, that book was. The teacher asked who the author of that book was. Next है the stranger said which is the way to Shalimar Gardens. The stranger asked which the way to Shalimar Gardens was.
The manager said, how do you propose to solve this problem? The manager asked how अब do you propose to solve this problem. Simple क्या रह जाएगा जब इसको बनाते हैं तो you propose to solve this problem, और I propose first form change into second, proposed to solve that problem. The manager asked how I proposed to solve that problem. The boy said, what do you want me to do? The boy asked what I wanted him to do. The pupil said, where have I eased? The pupil asked where he had eased. I have eased change into he had eased. The teacher said, who is next on list? The teacher asked who next on list was. ठीक है, यानी who is next on list. अब जब आप द टीचर आस्क्ड हु तक कर लेते हैं, नेक्स्ट ऑन लिस्ट इज आएगा सिंपल जब इसको बनाते हैं तो फिर चेंज करते हुए क्या आएगा, who next on list was. ये आप लोगों ने पूरी एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करनी है और इसके साथ जो एग्जांपल्स हैं ऊपर दी हुई इसकी वो भी आप करेंगे। जिससे है he said to me where what are you looking for, he asked me what I was looking for. She said where do you live, she enquired of them या शी आस्क्ड देम भी कह सकते हैं वेयर दे लिव्ड, यहाँ पे उसने ऑब्जेक्ट मेंशन किया है। He said how many chapters have you done already, he enquired of him how many chapters he had done by that time, already change into by that time. Diary आपकी दोनों पैराग्राफ लर्न करेंगे और इसके साथ आप इनडायरेक्ट की प्रैक्टिस करेंगे।